cholay kulchay बनाने के लिए निम्नलिखित स्टेप्स का पालन करें। सामग्री: दो कप सफ़ेद छोले प्रीसोकेड या रात भर भिगोकर रखें। दो छोटे प्याज कटा हुआ, दो टमाटर कटा हुआ, दो हरी मिर्च कटी हुई, एक अदरक का टुकड़ा कटा हुआ, दो लहसुन की कलियाँ कटी हुई, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच गरम मसाला, दो चम्मच नमक, एक चम्मच अमचूर पाउडर, दो टमाटर का पेस्ट, आधा कप तेल, चार कुलचे। कदाई में तेल गरम करें और उसमें प्याज, हरी मिर्च, अदरक और लहसुन डालें। उन्हें सुनहरा होने तक भूनें। अब उसमें टमाटर का पेस्ट, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला और नमक डालें। सभी सामग्री को अच्छे से मिलाएँ और उन्हें अच्छे से पकाएँ। अब उसमें भिगो कर रखे छोले डालें। अच्छे से मिलाएँ और धीमी आंच पर पकाएँ जब तक छोले गल न जाएँ और मसाला अच्छे से लग जाए। गर्मागर्म छोले को निकालें और उन्हें प्याज और हरा धनिया से सजाकर परोसें। उसके साथ कुलचे या रोटी का सेवन करें। आपके स्वाद के अनुसार आप इसमें नींबू का रस भी मिला सकते हैं। गरम गरम cholay kulchay के साथ परोसें और मजे करें।